चलिए आज के इस लेक्चर को शुरू करते हैं। आज हम कुछ अन्य नदी परियोजनाओं के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए हसदेव बांगो डैम यानी कि हसदेव परियोजना के बारे में देखते हैं। अगर आप देखेंगे इसका सबसे पहले तो स्थान ये है कहाँ पर, ये कोरबा जिले के अंतर्गत आता है, तो ये आपको पता होगा, अदरवाइज़ आप इसको याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण। अगर आप जितनी भी छत्तीसगढ़ में परियोजना देखेंगे उसमें हसदेव बांगो जो डैम है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा इसका अगर आप नाम देखेंगे तो ये मिनी माता के नाम पर रखा गया है। अब मिनी माता कौन थी? ये छत्तीसगढ़ की पहली महिला सांसद थी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। मिनी माता, मीनाक्षी नाम था इनका। उसके अलावा अगर आप नेक्स्ट चीज़ देखेंगे इसकी स्थापना, इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1967 में। उसके अलावा यहाँ पर एक और चीज़ याद रखिएगा, इसका जो आखिरी कंस्ट्रक्शन कब पूर्ण हुआ है तो ये 2011 है। ये दोनों ही क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, तो दोनों के ही बारे में आपको याद रखना है। और एक स्पेशल चीज़ जो इसके बारे में आपको याद रखना है, यह छत्तीसगढ़ का पहला मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है। मल्टीपर्पज़ यानी कि बहुउद्देशीय। अब बहुउद्देशीय का मतलब क्या होता है आप सभी को पता होगा, अदरवाइज़ ये आप समझिए कि बहुउद्देशीय का मतलब ये होता है कि जैसे इससे इरिगेशन भी हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस हो रही है, कई सारे काम इसमें एक साथ हो रहे हैं, तो बहुउद्देशीय का मतलब ये होता है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे कौन सी नदी के ऊपर है, तो नाम से ही क्लियर है, ये हसदेव नदी के ऊपर है। उसके अलावा इसकी ऊंचाई, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, 87 मीटर इसकी ऊंचाई है और ये छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा बांध है। ठीक है, सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ये हसदेव बांगो डैम, तो इसको भी आप अच्छे से याद रखिएगा। उसके अलावा अगर आप लाभान्वित जिले की कौन कौन से जिला इससे लाभान्वित हो रहे हैं, तो इसमें आप सिंपली जो पड़ोसी है उसी के साथ शेयर करेंगे, तो खुद एक अपना हो गया कोरबा जहाँ पर ये है। उसके अलावा जांजगीर चांपा, और जांजगीर चांपा के अलावा और आगे कौन सा आता है, तो ये रायगढ़। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिए, कौन सा जिला, रायगढ़। ये तीन जिलों को लाभान्वित करता है। उसके अलावा इसकी अगर आप क्षमता देखेंगे तो 120 मेगावाट इसकी क्षमता है, तो ये भी आपको अच्छी तरीके से याद रखना है। उसके अलावा अगर आप सिंचाई क्षमता देखेंगे तो ये 923 ग्राम को फ़ायदा, गांव को फ़ायदा पहुंचाता है। इसकी सिंचाई क्षमता भी बहुत ज़्यादा है, 4,20,580 हेक्टेयर। तो ये भी आप इसको याद रख सकते हैं, कभी आपको पूछा जा सकता है, या फिर अब अगर आपको कहीं पे डेटा डालना हो या फिर आपको हसदेव बांगो डैम के बारे में बताना हो तो ये सारे पॉइंट्स आपको इसके बारे में मेंशन करने चाहिए। तो इस प्रकार से ये हो गया आपका हसदेव बांगो डैम के बारे में डिटेलिंग। यहाँ पर हर एक पॉइंट से आपको एमसीक्यू पूछा गया है, क्योंकि ये जितने भी डैम्स आप पढ़ेंगे उसमें हसदेव बांगो डैम सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसको बहुत सारे स्टार मार्क आप कर लीजिए।
उसके अलावा चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं केलो परियोजना। केलो परियोजना में सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि इसका नाम किसके नाम के ऊपर है, तो ये दिलीप सिंह जुदेव, इनको आप याद रखिएगा। पूछा जाएगा कि दिलीप सिंह जुदेव जो है वो कौन सी नदी के ऊपर ये परियोजना है, तो इसको आप याद रखिएगा, दिलीप, ठीक है, दिलीप सिंह जुदेव, देव, ठीक है, देव से आपको याद आ जाएगा कि हाँ केलो परियोजना, ठीक है, भगवान जो होते हैं उनको फ्रूट चढ़ाए जाते हैं। उसके अलावा अगर आप ऐसे भी अगर आप देखेंगे तो रायगढ़ में इकलौता इतना इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है, कैसे आप भूलोगे, तो ऐसे केलो को आप याद रखिएगा, दिलीप सिंह जुदेव। उसके अलावा यहाँ पर देखिए नेक्स्ट स्थान, ये कौन से जगह में है, तो ये रायगढ़ जिले के अंतर्गत आता है। उसके अलावा अगर लाभान्वित देखेंगे तो आप पहला वाला आपने देखा ही था, कोरबा, जांजगीर चांपा, रायगढ़। अब आप सोच लो रायगढ़ है, रायगढ़ का पड़ोसी कौन है, जांजगीर चांपा, तो ये खुद रायगढ़ को लाभान्वित करेगा। उसके अलावा अपना पड़ोसी जांजगीर चांपा। उसके बाद अगर इसकी सिंचाई क्षमता आप देखेंगे तो बाईस हज़ार आठ सौ दस हेक्टेयर, तो ये भी आपको याद रखना चाहिए, कहीं अगर आपको आ, कुछ अरेंज करने के लिए आ गया या फिर कभी ज़्यादा से कम में अरेंज करने, तो ये आपको काम आ सकता है, इसको भी आप अच्छी तरीके से याद रखिएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कोडार। ये थोड़ा उतना इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये याद रखना चाहिए कोडार परियोजना। अगर आप देखेंगे इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है, तो इसका नाम शहीद वीर नारायण सिंह। अब आप लोग फटाफट से मुझे बताएंगे कोडार नदी जो है ये किसकी सहायक नदी है। मैंने पूरा अपवाह तंत्र अच्छे से कंप्लीट किया है, तो आपको आंसर करना है कि कोडार नदी जो है वो किसकी सहायक नदी है। शहीद वीर नारायण सिंह, तो इसके लिए एक ट्रिक है कि इसको आप कैसे याद रख सकते हैं, इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, कोविड, ठीक है, को से कोडार, विड से वीर नारायण, ऐसे करके आपको इसको याद रखना है। अगर आप इसका स्थापना वर्ष देखेंगे तो 1976 से लेकर के 1995, ठीक है, 1976 से लेकर के 1995, तो वही सोच लीजिए कि यहाँ पर 20 साल लग रहे हैं, ठीक है, 75 से लेकर मतलब 76 लगभग कुल मिलाकर के 20 साल आसपास का ये अंतर है। ऐसे करके आप इसको याद रखिए। खैर स्थापना वर्ष इसका उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, नाम ही इसका इम्पोर्टेंट है कि कोडार परियोजना की आ, मतलब वीर नारायण सिंह कौन से नदी के ऊपर है, तो ये कोडार है। उसके अलावा एक और चीज़ याद रखिएगा कि ये कहाँ है, ये महासमुंद जिले के अंतर्गत आता है, ठीक है, महासमुंद। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, कोविड एक महामारी है, तो महामारी से आपको महासमुंद याद आ जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट हम जो आज के लेक्चर का लास्ट टॉपिक है खुड़िया, खुड़िया और राजीव गांधी। इसको आपको याद रखना है कि ये जो राजीव गांधी परियोजना है, पहली चीज़ तो ये देख लीजिए कि कौन सी नदी के ऊपर है, तो ये मनियारी नदी के ऊपर है, जो कि आपको अच्छे से याद रखना है। इसको आप ऐसे याद रखेंगे, देखिए।
जैसे कि आप लिख लीजिएगा राजीव गांधी, आरजी हो गया, उसके बाद मनी, तो आप इसको राग मनी से याद रखिएगा, आपको अच्छी तरीके से याद आ जाएगा राग मनी, ठीक है। उसके अलावा अगर आप इसका स्थापना वर्ष देखेंगे तो 1924 से लेकर के 30 तक इसका ये स्थापना वर्ष है, तो ये भी आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप याद रखना है। उसके अलावा अगर आप इसका स्थान देखेंगे कि किस जगह के ऊपर मतलब कहाँ पर है ये, तो ये लोरमी, ठीक है, लोरमी यानी कि ये मुंगेली ज़िले के अंतर्गत आता है। तो ये तो आपको कंसिडरेबल है, याद रहेगा मनियारी नदी देख करके। अदरवाइज़ इसको आप ऐसे याद रखिएगा, म से मनियारी, म से मुंगेली, तो इस प्रकार से आपको याद आ जाएगा। उसके अलावा इसका जो कितना हेक्टेयर इसका क्षमता है तो वो भी आपको याद रखना चाहिए कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ पंद्रह हेक्टेयर, ठीक है। ये भी कभी आपको काम आ सकता है अगर आपको अरेंज करने के लिए पूछ दिया गया। तो जितनी डिटेल मैंने आपको बताई है, नोट्स आपको टेलीग्राम पर दे दिए जाते हैं, इसलिए आप समझने पर, याद करने पर ज़्यादा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। जो चीज़ लिखने का है वो तो आपको टेलीग्राम पर नोट्स मिल ही जाता है, तो आप वहाँ पर से डाउनलोड करके नोट्स बना सकते हैं। अब चलिए आज का मैं आपको क्वेश्चन दे देती हूँ जिससे कि ये पता चले कौन-कौन लेक्चर को ध्यान से देख रहा है। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऑफ द डे, इसमें आपको बताना है, ठीक है, फटाफट से ध्यान से सुनिए। केलो परियोजना का जो नाम है वो किसके नाम पर रखा गया है। उसके अलावा आज का जो दूसरा क्वेश्चन है उसमें आपको ये बताना है कि जो मिनी माता परियोजना है उसकी हाइट कितनी है, ठीक है, सबसे ऊंचा है ना, तो सबसे ऊंचा में उसकी हाइट कितनी है। इन दोनों क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, ठीक है। आज के लेक्चर में इतना ही, कुछ अन्य परियोजना है जिसको कि हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। धन्यवाद आप सभी को।